पुलिस परसासंग ने कई बड़े बड़े नामों को हिरासत मिलिया है और ये बस देखिए जिस बस में बीजेपी के कई नेताओं को हिरासत मिलिया गया है जिसमें बीजेपी के परदे सद्यक्स समराच चौधरी, पुर्भुपुमुख मंत्री तार्किसोर परसाद, पुर्भुपुमुख मंत्री रेनु देवी इसी बस में बड़े है और ये तस्मीर देखिए किस तरीके से उन्हें हिरासत में ले लिया गया हुआ है पुर्भुपुमुख मंत्री तार्किसोर परसाद है और ये तस्मीर देखिए इस बस में बिहार बीजेपी के कई बड़े नाम है वो चार हैं उनको हिरासत में ले लिया गया है रेनु देवी, समराच चौधरी, तार्किसोर परसाद समेत कई विधायक जो है और पुर्भ मंत्री इस बस में मौझूद है जिने हिरासत में ले लिया गया है और राधानी पटना के डाक बंगला चोड़ाहे पर खंटों चली इस भंगामे के बाद भाजपा के कई नेताओं को हिरासत में लिया गया है और देखे किस तरह से भाजपा के जो कार करता है वो इस बस के साथ पीछे पीछे जा रहे हैं और भाजपा के निता इस बस में मवजूद है साथ ही आज पीछे और आगे जो है भाजपा के जो कार करता है वो इसी बस के आगे पीछे जा रहे हैं अपने निताओं को छोड़न इस तरह से यह देखे साहनवाज हुसेन खिर्की के अपको सैनवाज से निखेंगे सैनवाज जी यह देखेंगे सैनवाज बठेंगे और नुए पीस बस में इरासत में जो है वो लेकर जाया जा रहा है तक आगे नीति नभी दिख रहे होंगे ना डरे हैं ना डरेंगे हमारे कारकरता की शहादत हुई है हत्या की सरकार में हम लोग किसी भी हत्तक जाएंगे लडाई को मजबूती से लड़ेंगे कि मर्चंसी से भी ख़़ा भालत है हमारे कारकरता की हत्या की सरकार से लड़ेंगे यह सैनवाज हुसें थे जहां सैनवाज हुसें थे और सहवाज हुसें के समेथ मंगत पांडे विधायक निति नभीन और दूसरे बस में देखिए बीजेपी के कई कारकरता जेल जा रहे हैं पुलिस के हिरासत में ले लिए गया है और पुलिस उन्हें इस बस में भर-भर के ले जा रही है यह तस्वीर देखिए जहां पुलिस जो है वो भर-भर के बीजेपी के कारकरताओं को ले जा रही है और बीजेपी के परदे सत्य एक सम्राप चौधरी समेथ कई कज़ों हैं वोस बस में वाजूद हैं और उहें विरफ्तार कर लिया गया है अनिकेत कुमार विहार तक पठता है हुआ है